आज हम आपके लिए लाए हैं CURRENT AFFAIRS से रिलेटेड इंपॉर्टेंट क्वेश्चन सीरीज का पार्ट वन। जी हाँ, ये आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाला है। अगर आप दे रहे हैं केंद्रीय विश्वविद्यालय जो सेंट्रल यूनिवर्सिटी का अगर कोई भी एग्जाम आप दे रहे हैं तो उसमें ये क्वेश्चन आने कंपलसरी होते हैं। हाँ, अब ये संख्या कितनी होगी ये डिपेंड करता है एग्जामिनर पे। तो चलिए यहाँ पे एक एक क्वेश्चन को मैं आप डिस्कस करना शुरू करते हैं। देखिए आज का हमारा पहला क्वेश्चन क्या कह रहा है। देखिए पहला क्वेश्चन कह रहा है कि नेशनल डिफेंस अकेडमी का कमांडेंट किसे नियुक्त किया गया। तो जानते रहिएगा नेशनल डिफेंस अकेडमी का कमांडेंट जिसे नियुक्त किया गया है वो है संजीव कपूर। और संजीव कपूर देखिए आए हैं यहाँ ऑप्शन नंबर सी में आए हैं, तो हमारा यहाँ सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब आ जाते हैं अपने सेकंड क्वेश्चन पे। देखिए सेकंड क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि हाल ही में किसने 2021 का बुकर पुरस्कार जीता है। तो जानते रहिएगा हाल ही में जिन्होंने 2021 का बुकर पुरस्कार जीता है वो है डेमन गलगुट। और डेमन गलगुट देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे आज हमारे थर्ड क्वेश्चन में। क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में संजय सुधीर को किस देश का राजदूत बनाया गया है। तो जानते रहिएगा हाल ही में संजय सुधीर को जिस देश का राजदूत बनाया गया है वो देश है यूएई। और यूएई देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा अगेन सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे फोर्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 में भारत की किस मुक्केबाज ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है। तो जानते रहिएगा विश्व बॉक्सिंग चैंपियनशिप 2021 में भारत के जिस मुक्केबाज ने ब्रॉन्ज मेडल जीता है वो है आकाश कुमार। और आकाश कुमार देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो अगेन हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब आ जाते हैं अपने फिफ्थ क्वेश्चन पे। देखिए फिफ्थ क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में अंतर्राष्ट्र अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का एक सौ एवां सदस्य कौन देश बना है। इसका मतलब कि जो अंतर्राष्ट्रीय जो, जो अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन है उसका एक, एक सौ एक नंबरवां जो देश है, जो कौन सा देश है जो सदस्य बना है, तो जानते रहिएगा वो है अमेरिका। और अमेरिका दिखे है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखिएगा हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय सौर संगठन का एक सौ एवां जो है, एक सौ एकवां जो देश बना है, सदस्य बना है, वो कौन है, अमेरिका। इतना याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे, आ जाएंगे सिक्स नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है। इसको जो कहते हैं वर्ल्ड डायबिटीज़ डे। तो जो विश्व मधुमेह दिवस या वर्ल्ड डायबिटीज़ डे जो है वो कब मनाया जाता है। तो जानते रहिएगा विश्व जो मधुमेह दिवस या डायबिटीज़ डे जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है चौदह नवंबर को। चौदह नवंबर देखिए आया है ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। सेवन नंबर क्वेश्चन में आ जाते हैं। देखिए सेवन नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत के पहले पुरुष क्रिकेटर कौन हैं जिन्होंने बिग बैश लीग के लिए साइन अप किया है। तो जानते रहिएगा भारत के पहले पुरुष क्रिकेटर जो हैं जिन्होंने बिग बैश लीग के लिए जो साइन अप किया है वो है उन्मुक्त चंद। और उन्मुक्त चंद देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर डी में आए हैं, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ एट्थ नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में आईसीसी टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप दो हज़ार 2021 का खिताब किसने जीता है? तो जानते रहिएगा हाल ही में ICC T twenty world cup 2021 का खिताब जिस टीम ने जीता है वो है ऑस्ट्रेलिया। और ऑस्ट्रेलिया दिखे है ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे नाइन्थ नंबर हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोप 27 अंतर्राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन वर्ष 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा? I repeat, COP C O P COP two twenty seven अंतर्राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन वर्ष 2022 में किस देश में आयोजित किया जाएगा? तो जानते रहिए कि कोप 27 अंतर्राष्ट्रीय जलवायु सम्मेलन 2022 में जिस देश में आयोजित किया जाएगा वो देश है मिस्र। और मिस्र देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा यहाँ सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। अब आ जाते हैं अपने टेंथ नंबर क्वेश्चन पे। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि सूडान में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? I repeat, Sudan में भारत का अगला राजदूत किसे नियुक्त किया गया है? तो जानते रहिएगा हमारा जो सही आंसर है वो है ऑप्शन नंबर बी। जी हाँ, B S Mubarak. B S Mubarak को जानते रहिए, बी एस मुबारक जी को सूडान में भारत का अगला राजदूत नियुक्त किया गया है, इतना याद रखिएगा। तो भारत में भारत का जो अगला राजदूत है जिसे सूडान में नियुक्त किया गया है वो है बी एस मुबारक, ये याद रखिएगा आप। अब देखिए आ जाते हैं यहाँ पे हम क्या इलेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि हबीबगंज रेलवे स्टेशन का नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है, यह किस राज्य में स्थित है? I repeat, Habibganj railway station का नाम रानी कमलापति रेलवे स्टेशन कर दिया गया है। कह रहे हैं कि ये ये किस राज्य में स्टेशन स्थित है? इलेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है। जानते रहिए कि ये स्थित है मध्य प्रदेश में, और मध्य प्रदेश देखिए ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे अगले क्वेश्चन में। हमारा क्वेश्चन क्या कह रहा है, ट्वेल्व नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि हाल ही में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने किसे life time life time achievement पुरस्कार से सम्मानित किया है? I repeat, हाल ही में किसे, हाल ही में बैडमिंटन वर्ल्ड वर्ल्ड फेडरेशन ने किसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है? तो जानते रहिएगा वो है, जानते हैं हमारा ऑप्शन नंबर जो यहाँ पे आया है ट्वेल्व ट्वेल्व नंबर, वो है Prakash Padukone, option number D जो आया है। तो प्रकाश पादुकोण जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखना है आपको कि हाल ही में बैडमिंटन वर्ल्ड फेडरेशन ने जिसे लाइफ टाइम अचीवमेंट पुरस्कार से सम्मानित किया है वह है प्रकाश पादुकोण, जो कि ऑप्शन नंबर डी में है, तो इसलिए हमारा डी नंबर राइट आंसर रहेगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, किस राज्य द्वारा चमकीले रंग की तितली केसरे हिंद को राज्य की तितली के रूप में मंजूरी दी गई है? तो जानते रहिए कि जिस राज्य द्वारा चमकीले रंग की तितली को कि केसरे हिंद को राज्य की तितली के रूप में मंजूरी दी गई है वो है अरुणाचल प्रदेश। और अरुणाचल प्रदेश देखिए कहाँ पे आया है, देखिए अरुणाचल प्रदेश आया है ऑप्शन नंबर सी में है, तो ये हमारा सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ फोर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि फेसबुक ने अपनी कंपनी का नया नाम क्या रखा है? तो जानते हैं कि फेसबुक ने अपनी कंपनी का जो नया नाम रखा है वो रखा है मेटा प्लेटफॉर्म्स I N C और मेटा प्लेटफॉर्म I I N C जो आया है ये आया है देखिए ऑप्शन नंबर बी में आया है, तो हमारे यहाँ बी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे फिफ्टीन नंबर, फिफ्टीन नंबर देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि हाल ही में किस राज्य की सफ़ेद प्याज को जीआई टैग प्रदान किया गया है। तो जानते रहिएगा हाल ही में जिस राज्य की सफ़ेद प्याज को जीआई टैग प्रदान किया गया है वो राज्य है महाराष्ट्र, और महाराष्ट्र देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे सिक्सटीन नंबर, सिक्सटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दो हज़ार इक्कीस के मध्य किन दो देशों के बीच द्विपक्षीय संयुक्त युद्ध अभ्यास जिसका नाम है मित्र शक्ति दो हज़ार इक्कीस का आयोजन किया गया। तो इसका मतलब जो दो हज़ार इक्कीस में मित्र शक्ति दो हज़ार इक्कीस में जो युद्ध अभ्यास किया गया ये किन दो देशों के बीच में किया गया था। तो जानते रहिए कि ये जो दो देशों के बीच में किया गया था ये था भारत और श्रीलंका। और भारत और श्रीलंका देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखिएगा कि दो हज़ार इक्कीस में मित्र शक्ति दो हज़ार इक्कीस में मित्र शक्ति नाम से युद्ध अभ्यास जिन दो देशों के बीच में हुआ था वो थे भारत और श्रीलंका। आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए सेवेंटी नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि आ, दो हज़ार इक्कीस का लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार किस किसे दिया गया। तो जानते रहिएगा दो हज़ार इक्कीस का लाल बहादुर शास्त्री पुरस्कार जो दिया गया है वो दिया गया है डॉक्टर रणदीप गुलेरिया को। और डॉक्टर रणदीप गुलेरिया देखिए ऑप्शन नंबर यहाँ सी में है, तो हमारे यहाँ सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। फिर देखिए आ जाएंगे एटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है। एटीन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि डब्ल्यू एच ओ ने दुनिया में मलेरिया के पहले टीके को अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में मंजूरी दी, इस टीके का नाम क्या है। I repeat, W H O ने दुनिया में मलेरिया के पहले टीके को अक्टूबर दो हज़ार इक्कीस में मंजूरी दी, इस टीके का नाम बताना है, इस टीके का नाम क्या है। तो जानते रहिएगा इस टीके का जो नाम है ये जो ऊपर नाम दिए गए हैं उपर्युक्त सभी हैं। हमारा ऑप्शन नंबर ए भी सही है, बी भी सही है, सी भी सही है, इसलिए हमारा जो यहाँ ऑप्शन नंबर डी होगा हम डी को क्लिक कर देंगे क्योंकि हम उपयुक्त सभी ये सभी नाम है इसके, इतने याद रखिएगा। फिर आ जाते हैं देखिए आप आ जाते हैं नाइनटीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस में भारत की रैंक क्या है। तो जानते रहिए ग्लोबल हंगर इंडेक्स दो हज़ार इक्कीस में भारत की जो रैंकिंग है वो है एक सौ एक, और एक सौ एक देखिए आया है ऑप्शन नंबर देखिए आया है यहाँ पे सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। ट्वेंटी नंबर क्वेश्चन में अब आ जाते हैं। देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है कि उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का नाम बदलकर क्या रखने का ऐलान हुआ है। I repeat, Uttarakhand के जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का नाम बदलकर क्या रखने का जो ऐलान हुआ है। तो जानते रहिए कि जो नाम रखने का ऐलान हुआ वो है राम गंगा नेशनल पार्क, और राम गंगा नेशनल पार्क देखिए आया है ऑप्शन नंबर ए में आया है, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो जानते रहिएगा उत्तराखंड के जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क का नाम बदलकर अब राम गंगा नेशनल पार्क कर दिया जाएगा, ऐसा ऐलान कर दिया गया है, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं ट्वेंटी वन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि हाल ही में बारबाडोस का प्रथम राष्ट्रपति किसे नियुक्त किया गया। तो जानते रहिएगा हाल ही में बारबाडोस का जो प्रथम राष्ट्रपति चुना गया है वो है सैंड्रा मिशन को, और सैंड्रा मिशन देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो जानते रहिएगा बारबाडोस का प्रथम राष्ट्रपति जिसे चुना गया है वो है सैंड्रा मिशन। नेक्स्ट आ जाते हैं 22 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर का खिताब किसे मिला है? I repeat, Bharat की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर का खिताब किसे मिला है? तो जानते रहिएगा वो हैं दिव्या देशमुख, और दिव्या देशमुख देखिए आए हैं ऑप्शन नंबर देखिए ए में आए हैं, तो हमारे यहाँ ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखिएगा, भारत की 21वीं महिला ग्रैंड मास्टर का खिताब जिसे मिला है वो है दिव्या देशमुख। फिर आ जाते हैं देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन किस क्या कह रहा है हमारा। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कि अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2021 में किस अमेरिकी अर्थशास्त्री को सम्मानित किया गया? I repeat, अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2021 में किस अमेरिकी अर्थशास्त्री को सम्मानित किया गया है? तो जानते रहिएगा वो हैं, देखिए ऑप्शन नंबर ए में क्या है Devin card, option D B में है जोशुआ एंग्रिस्ट, और ऑप्शन सी में है गुइडो इम्बेंस, और डी में है उपयुक्त सभी। तो जानते रहिएगा हमारा जो राइट आंसर है वो है ऑप्शन नंबर डी। जी हाँ, ऑप्शन नंबर डी उपयुक्त सभी। इन सभी लोगों को जानते रहिएगा अर्थशास्त्र के क्षेत्र में नोबेल पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है, जो कि अमेरिकन है, इसलिए ऑप्शन नंबर हमारा जो हमारा यहाँ पे डी होगा, हम डी को क्लिक कर देंगे। अब आ जाते हैं अपने नेक्स्ट क्वेश्चन में। देखिए क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा 25 अक्टूबर 2021 को इक्यावनवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड किसे दिया गया? I repeat, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया जो नायडू जो हैं उनके द्वारा 25 अक्टूबर 2021 को इक्यावनवां जो दादा साहेब फाल्के अवार्ड अवार्ड जो था किसे दिया गया है? तो जानते रहिएगा वो दिया गया है रजनीकांत को। रजनीकांत दिखे हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो हम सी नंबर को क्लिक कर देंगे। इतना याद रखिएगा, उपराष्ट्रपति एम वेंकैया नायडू द्वारा 25 अक्टूबर 2021 को इक्यावनवां दादा साहेब फाल्के अवार्ड जिसे मिला है वो है रजनीकांत। फिर देखिए आ जाएंगे यहाँ पे 25 क्वेश्चन क्या कह रहा है कि साहित्य के क्षेत्र में नोबेल प्राइज 2021 के विजेता कौन हैं? तो जानते रहिएगा साहित्य के क्षेत्र में नोबेल प्राइज 2021 के जो विजेता हैं वो हैं ऑप्शन नंबर जो हमारा यहाँ पे आया है ऑप्शन नंबर ए जो है अब्दुल रजाक मुबारक। तो अब्दुल रजाक जो है गुरनाह जो है, सॉरी अब्दुल रजाक गुरनाह जो हैं ये साहित्य के क्षेत्र में इनको नोबेल प्राइज 2021 से सम्मानित किया गया है और ये आए हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। अब आ जाते हैं 26 नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि देखिए क्या कह रहा है कि 67 मतलब यहाँ पे सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड किसे मिला है? तो जानते रहिएगा अड़सठवें सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार किस में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जिसे मिला है वो है मनोज वाजपेयी और धनुष। और मनोज वाजपेयी और धनुष की बात देखिए आई ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। बस इतना याद रखना है, सड़सठवें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कार में सर्वश्रेष्ठ अभिनेता का अवार्ड जिसे मिला है वो है मनोज वाजपेयी और धनुष, ये याद रखिएगा आप। अब आ जाते हैं देखिए यहाँ पे ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि 2021 इक्कीस के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया? ट्वेंटी देखिए हमारा ट्वेंटी सेवन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि दो हज़ार इक्कीस के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए किसे चुना गया है? तो जानते रहिएगा वो हैं साइरस पूनावाला। और साइरस पूनावाला देखिए ऑप्शन नंबर ए में है, तो हमारा यहाँ पे ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो इतना याद रखिएगा दो हज़ार इक्कीस के प्रतिष्ठित लोकमान्य तिलक राष्ट्रीय पुरस्कार के लिए जिसे चुना गया है वो है साइरस पूनावाला। फिर आ, आ जाते हैं देखिए twenty seven, twenty eight number question क्या कह रहा है कि राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर किसके नाम पर रखा गया है? तो जानते रहिएगा राजीव गांधी खेल रत्न पुरस्कार का नाम बदलकर जिसके नाम पे रखा गया है वो है मेदर, मेजर ध्यानचंद। और मेजर ध्यानचंद देखिए हैं ऑप्शन नंबर ए में है, तो हम यहाँ पे ए नंबर को क्लिक कर देंगे। हमें पता है कि इन्हें हॉकी का जादूगर भी कहा जाता है। फिर देखिए आ जाएंगे अपने नेक्स्ट नंबर क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है कि ट्वेंटी नाइन नंबर क्वेश्चन कह रहा है कि वर्ष दो हज़ार इक्कीस में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का कौन सा संस्करण आयोजित किया गया है? तो जानते रहिएगा ब्रिक्स दो हज़ार इक्कीस में ब्रिक्स शिखर सम्मेलन का जो संस्करण आयोजित किया गया है वो संस्करण है तेरहवां। और तेरहवां देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारा सी नंबर यहाँ पे राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखना है दो हज़ार इक्कीस में तेरहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन संस्करण आयोजित किया गया है, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं थर्टीन नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है, थर्टीन नंबर, जापान के नए प्रधानमंत्री कौन चुने गए हैं? तो जानते रहिएगा जापान के जो नए प्रधानमंत्री जो चु-, जो चुने गए हैं वो हैं Fumio Kishida. Fumio Kishida, Fumio Kishida देखिए ऑप्शन नंबर डी में है, तो हमारे यहाँ पे डी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखना है कि जापान के जो नए प्रधानमंत्री चुने गए हैं उनका नाम क्या है, फूमियो किशिदा, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं थर्टी वन नंबर क्वेश्चन क्या कर रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सोलह सितंबर को। और सोलह सितंबर की बात देखिए आई है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखना है आपको कि अंतर्राष्ट्रीय ओजोन परत संरक्षण दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सोलह सितंबर को। फिर आ जाते हैं देखिए थर्टी टू नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पुस्तक the fractured Himalaya की लेखिका कौन है? तो जानते रहिएगा पुस्तक जिसका नाम क्या है the fractured Himalaya, उसकी जो लेखिका है वो है निरुपमा राय। और निरुपमा राय देखिए ऑप्शन नंबर बी में है, तो हमारा बी नंबर यहाँ राइट आंसर हो जाएगा। आपको याद रखना है कि पुस्तक the fractured Himalaya की लेखिका जो है वो है निरुपमा राय। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे थर्टी, थर्टी थ्री नंबर देखिए क्वेश्चन क्या करेगा, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है? तो जानते रहिएगा विश्व पर्यटन दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। और सत्ताईस सितंबर देखिए है ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारे यहाँ सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। बस इतना याद रखना है आपको कि विश्व पर्यटन दिवस जो मनाया जाता है वो मनाया जाता है सत्ताईस सितंबर को। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे थर्टी फोर नंबर क्वेश्चन क्या कह रहा है कि पुस्तक the long game how the Chinese negotiation with India के लेखक कौन है? आई रिपीट, पुस्तक का नाम जिसका नाम क्या है, the long game, the long game how the Chinese negotiation with India के लेखक कौन है? तो जानते रहिए इसके जो लेखक हैं वो हैं विजय गोखले। और विजय गोखले दिखे हैं ऑप्शन नंबर ए में, तो हमारा ए नंबर राइट आंसर हो जाएगा। हो सकता है क्वेश्चन ऐसे पूछ ले, विजय गोखले की लिखित पुस्तक कौन है, तो आपको याद रखना है the long game how the Chinese negotiation with India, ये याद रखना है आपको। फिर देखिए आ जाते हैं यहाँ पे थर्टी फाइव नंबर क्वेश्चन क्या कह रहे हैं कि राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के नए अध्यक्ष कौन हैं? तो जानते रहिएगा अंतर जो राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग के जो अध्यक्ष हैं वो हैं इकबाल सिंह, इकबाल सिंह लालपुरा। तो यहाँ इकबाल सिंह लालपुरा दिखे हैं ऑप्शन नंबर सी में, तो हमारा यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। इतना याद रखना है आपको कि अंतर्राष्ट्रीय सॉरी राष्ट्रीय अल्पसंख्यक आयोग जिसे हम क्या कहते हैं नेशनल कमीशन फॉर माइनॉरिटीज़ जो हैं कि नए जो अध्यक्ष हैं वो कौन है, इकबाल सिंह लालपुरा, ये याद रखिएगा। फिर देखिए आ जाते हैं हमारा 26 नंबर और मे बी हमारा ये लास्ट क्वेश्चन है आज का, शंघाई सहयोग संगठन जिसको शॉर्ट में कहते हैं एससीओ के 21वें शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है? आई रिपीट, शंघाई सहयोग संगठन जिसे शॉर्ट में कहते हैं एससीओ के 21वें शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किस देश ने की है? तो जानते हैं जिस देश ने अध्यक्षता की है वो है तजाकिस्तान। तो तजाकिस्तान देखिए ऑप्शन नंबर सी में है, तो हमारे यहाँ पे सी नंबर राइट आंसर हो जाएगा। तो मैं भी आपको यहाँ पे जो भी हमने यहाँ पे थर्टी सिक्स नंबर यहाँ पे क्वेश्चन को टोटल यहाँ पे हमने यहाँ डिस्कस किया है, तो मे भी आपको यहाँ सारी चीज़ें वन बाई वन क्लियर हो गई होंगी। अगर नहीं हुई है तो एक बार वीडियो को फिर से आप वॉच करें, एक दो से चार बार अगर, अगर आप ध्यान से वॉच कर लेंगे तो आपको धीरे धीरे सारी चीज़ें लर्न हो जाएंगी। तो हम तो ये कहेंगे आप बीच बीच में इसको देखते रहें, तो इससे आपको सारी चीज़ें प्रॉपरली लर्न हो जाएंगी जो कि आपके एग्जाम में बहुत हेल्प करने वाली हैं। तो चलिए आज कितने रखते हैं, and thank you very much for watching this video. Thank you.